अगर आप एक कॉमर्स स्टूडेंट है विदाउट मैथ्स, ठीक है, कॉमर्स विदाउट मैथ्स में अगर आप जा रहे हैं तो आपके पास इन कोर्सेज में एडमिशन लेने का जो है ऑप्शन अवेलेबल है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत सारे कोर्सेज हैं जो एक कॉमर्स स्टूडेंट विदाउट मैथ्स कर सकता है। अब विदाउट मैथ्स स्टूडेंट पूछता है कि सर मैं क्या क्या करूं, मेरे को कौन से कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहिए, क्या मैं BBA कर सकता हूँ? बिल्कुल भाई आप BBA कर सकते हो, but you have to cross verify with the university की वो यूनिवर्सिटी आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या चीज़ मेंशन कर रही है, ठीक है। तो आर्ट्स कॉमर्स Without Maths के बेसिस पर अगर आप जाते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर तो आप ये सभी कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। इवन कोई आर्ट्स का स्टूडेंट है वो भी इन कोर्सेज में अप्लाई कर सकता है। तो सबसे बड़ी जो कन्फ्यूजन थी वो सबसे पहले क्लियर कर देता हूँ कि भाई B Com honours commerce student without mathematics कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। उनके पास कॉम्बिनेशन दिया गया है कि या तो वो अकाउंटेंसी के साथ प्रोसीड कर सकते हैं या तो वो अपना मैथमेटिक्स के थ्रू आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो मैंने इसी तरीके से आप लोगों के लिए जो एक्सेल रेडी करी है, देखिए एक लैंग्वेज आपको लेनी है, या तो मैथमेटिक्स या तो अप्लाइड मैथमेटिक्स, ठीक है। इसके अलावा दो सब्जेक्ट लेने हैं और आप एलिजिबल हो इस कोर्स में अप्लाई करने के लिए। अब देखिए दूसरा कोर्स है आपके पास B.Com प्रोग्राम का, तो B.Com प्रोग्राम भी डेफिनेटली आप कर सकते हैं विदाउट मैथ्स के। तो कॉमर्स स्टूडेंट इन कोर्सेज में तो एडमिशन ले ही सकता है। फिर बीए ऑनर्स संस्कृत, ये सभी कोर्सेज आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं। अब एक स्टूडेंट बोलता है कि सर मैं क्या डीयू के अंदर विदाउट मैथ्स जा सकता हूँ BBA कोर्स करने के लिए? Commerce student without maths BBA नहीं कर सकता डीयू से। उनका जो मेन कोर्स है बीएमएस यानी कि बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ में आप एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं है, लेकिन एक कोर्स जो आपको डेफिनेटली BBA का कंपैरिजन दे सकता है that is a B Voc in retail management and IT. ये बहुत ही बढ़िया कोर्स है। आप अगर ये सोचते हैं कि भाई बी वॉक है तो मतलब आ, नहीं मेरे काम का नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट्स की मेंटेलिटी ऐसे होती है कि बी वॉक का मतलब ये है कि वो वोकेशनल कोर्स हो गया, लेकिन ट्रस्ट मी आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा इनके करिकुलम के अंदर, ठीक है। कोई भी डिफरेंस आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा इनके करिकुलम के अंदर। तो क्यों ना आप इसको भी ऑप्ट करें अपने एडमिशन के लिए।